नमस्कार दोस्तों, परफेक्ट ग्रोथ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ircon international कंपनी के बारे में। यह एक गवर्नमेंट कंपनी है, आप लोगों को सबको पता है, ये रेलवे से जुड़ी है। देखिए इसका मैक्स चार्ट पैटर्न देखेंगे, ये कंपनी आई थी अट्ठाईस सितंबर 2018 में, तब से लेके इस कंपनी ने लगभग 35 परसेंट के ही रिटर्न दिए हैं, ज़्यादा रिटर्न नहीं दिए। अब इसकी बात कर लेते हैं, आपको कुछ मैं आपको की फंडामेंटल दिखाऊं तो आप की फंडामेंटल देखेंगे, उसके बाद इसके बिजनेस मॉडल के बारे में भी बात करेंगे, मतलब इस कंपनी ने क्या-क्या किया है हम उसके सबके बारे में बात करेंगे। स्मॉल कैप कंपनी है, स्टॉक पी देख लीजिए मात्र सात का है और वहीं इंडस्ट्री पी तेईस का है। आर ओ सी आर ओ ई थोड़ा सा कम है, अगर ये पंद्रह प्लस होता तो बहुत अच्छा हो जाता इस कंपनी के लिए। बुक वैल्यू इसकी है साढ़े बावन रुपये और वहीं आप देख लीजिए छप्पन रुपये पे ट्रेड कर रहा है। ये स्टॉक ओवर वैल्यूड भी नहीं है। आप इस कंपनी पे डेट जरूर देख सकते हैं चौदह सौ तीस करोड़ की, और वहीं आप देख सकते हो कि डेट टू इक्विटी है पॉइंट टू नाइन। इस कंपनी के पास रिजर्व काफ़ी अच्छे हैं। और वहीं आप ईपीएस देख लीजिए, आठ रुपये का ईपीएस है लगभग, और वहाँ सेवेंटी थ्री पॉइंट टू परसेंट की इनके पास प्रमोटिंग होल्डिंग है और यहाँ कोई भी होल्डिंग प्लेस नहीं है और इसकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रमोटर है। और नेट प्रॉफिट देख लीजिए सात सौ इक्यावन करोड़ का है और फेस वैल्यू दो रुपये है इस स्टॉक की। और डिविडेंड भी आपको काफ़ी अच्छा देख, देती हुई देखने को मिलती है, लगभग साढ़े चार परसेंट का ये कंपनी डिविडेंड देती है और लगभग सिक्सटी सेवन का इसका हाई है, चौंतीस पैंतीस का इसका लो है। ये हो गए हमारी कुछ की फंडामेंटल। तो की फंडामेंटल में आपको सिर्फ एक ही चीज़ गड़बड़ देखने को मिल रही है, वो है इसका आर ओ सी आर ओ ई थोड़ा कम है बस। और मुझे तो इसमें कोई पैग रेशियो देखोगे तो ये स्टॉक अंडर वैल्यू देखने को मिल रहा है। अब इस कंपनी की मैं वेबसाइट पे आता हूँ। वेबसाइट, ये कंपनी की वेबसाइट मैंने ऑन कर रखी है, आप देख सकते हो ये कंपनी की वेबसाइट है। तो आप यहाँ, आपको यहाँ बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल रही होंगी, ये आप देख सकते हो बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल रही है आपको यहाँ। बट हमें यहाँ इस कंपनी के क्या देखने, प्रोजेक्ट्स। प्रोजेक्ट में आओगे तो आपको दो तरह के प्रोजेक्ट देखने को मिलेंगे, एक इंटरनेशनल प्रोजेक्ट है, एक डोमेस्टिक प्रोजेक्ट है। इंटरनेशनल पे आप क्लिक करोगे तो railway, highway, bridge, flyover, building, electrical, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। ये सेम चीज़ आपको डोमेस्टिक में भी देखने को मिलेगी। बट हम यहाँ पहले इंटरनेशनल में रेलवे के देख लेते हैं, रेलवेज के इसके कौन कौन से प्रोजेक्ट है, बहुत सारे प्रोजेक्ट है इसके, हम डिटेल में ज़्यादा जाएंगे नहीं। तो आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ लिखा है कंप्लीट प्रोजेक्ट, कंपनी ने कितने प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दिए हैं, तो वो आपको यहाँ सारे आपको प्रोजेक्ट जो देखने को मिल रहे हैं श्रीलंका के, जैसे एक सौ चौंसठ मिलियन का, एक सौ चौपन मिलियन का, और इराक के देखने को मिल रहे हैं एक सौ तीस मिलियन का, और ये तीन सौ पचास मिलियन का, मलेशिया के देखने को मिल रहे हैं बहुत सारे प्रोजेक्ट, अल्जीरिया के देखने को मिल रहे हैं, बांग्लादेश के देखने को मिल रहे हैं, श्रीलंका के। यहाँ तक आप देखोगे तो ये सारे प्रोजेक्ट कौन से थे, कंप्लीट वाले श्रीलंका तक के, यहाँ कंप्लीट प्रोजेक्ट इस कंपनी कर चुकी है, ये सारे प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दिए। ऑनगोइंग में देखोगे तो आपको श्रीलंका, बांग्लादेश, अल्जी अल्जीरिया एंड और ये सारे अभी भी ऑनगोइंग इनके प्रोजेक्ट देखने को मिल रहे हैं। अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के आ, हाईवेज़ की, तो हाईवेज़ में भी आपको काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे। जैसे कि इन्होंने काफ़ी प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दिए, जैसे बांग्लादेश में देख सकते हो ये प्रोजेक्ट कंप्लीट है, नेपाल वाले भी कंप्लीट है, इंडोनेशिया वाले भी कंप्लीट है। ऑन गोइंग में सिर्फ आपको एक ही म्यांमार वाला सत्रह सौ अस्सी करोड़ का देखने को मिल रहा है। ऐसे तो बहुत सारे प्रोजेक्ट देखने को मिल रहे हैं, बट हम ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे। अब बात कर लेते हैं रेलवेज़ के बारे में। रेलवेज़ में आप जाओगे इंडिया के डोमेस्टिक में, तो आपको यहाँ भी काफ़ी प्रोजेक्ट देखने को मिल रहा है। ये कंपनी काफ़ी प्रोजेक्ट कंप्लीट कर चुकी है। देखिए यहाँ कंप्लीट प्रोजेक्ट का पूरा डिटेल दे रखा है। तो ये सारे कंपनी ने प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दिए, यानी 48 मिलियन तक इसने सारे यहाँ तक कंप्लीट कर दिए प्रोजेक्ट। अब यहाँ से ऑन गोइंग वाले देख सकते हो, जैसे मुंबई अहमदाबाद, मुंबई अहमदाबाद स्पीड, यहाँ से दो दो तीन तीन आपको ये सारे, जैसे आप ये देखोगे Mumbai Ahmedabad high speed railway project तो लगभग सत्रह सौ चौदह करोड़ का। दूसरा आप देखोगे तो ये है पाँच हज़ार एक सौ तैंतालीस करोड़ का। तो ऐसे बहुत सारे आपको प्रोजेक्ट देखने को मिल रहे हैं। इंटरनेशनल वाले क्लाइंट है तो आप यहाँ इनके इंटरनेशनल क्लाइंट देख सकते हो। ये सारे इंटरनेशनल क्लाइंट हैं इनके, मलेशिया हो गया, ये श्रीलंका हो गया, जॉर्डन हो गया, ये सारे इनके इंटरनेशनल क्लाइंट है। जैसे बांग्लादेश रेलवे हो गया, यहाँ पे आप नाइजीरियन देख सकते हो रेलवेज हो गया, इंडोनेशियन हो गया, ये सऊदी अरेबिया हो गया, ये इंटरनेशनल इनके क्लाइंट है। अब बात कर लेते हैं इसके डोमेस्टिक क्लाइंट में। डोमेस्टिक क्लाइंट भी कम नहीं, बहुत सारा आपको देखने को मिलेंगे, जैसे इंडियन रेलवे हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे हो गया और वेस्टर्न रेलवे हो गया, साउथ ईस्टर्न रेलवे हो गया, national highway authority of India हो गया, पावर ग्रिड हो गया, और यहाँ बी एच ई एल हो गया, और गैल इंडिया हो गया, और इंडियन ऑयल हो गया, बहुत सारे एन एन एम डी सी हो गया, आर वी एन एल भी इसका क्लाइंट है, एन टी पी सी हो गया, बहुत सारे आपको यहाँ क्लाइंट देखने को मिल रहे हैं। अब मैं इसकी आपको एनुअल रिपोर्ट पर ले जाऊंगा, जहां आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। आप यहां भी देख सकते हो, जैसे इनके ऑर्डर बुक में लगभग आप यहाँ देख सकते हो, ऑर्डर बुक देख लीजिए, तैंतालीस हज़ार सात सौ करोड़ की इनको ऑर्डर बुक है। इनका जो हाईएस्ट टर्नओवर है तो आप देख सकते हो सात हज़ार एक सौ इक्यासी करोड़ का है। और इन्होंने जो कंप्लीट प्रोजेक्ट किया उसके बारे में भी आपको यहाँ जानकारी देखने को मिली। जैसे डोमेस्टिक में इन्होंने तीन सौ अंठानवे प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दिए, लगभग 400 प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दिए। फॉरेन में इन्होंने 25 कंट्रियों के अंदर 128 प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दिए। ये बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। वहीं आप और भी चीज़ें देखने देख सकते हो, बट आप हम यहाँ मेन चीज़ देख लेते हैं। अब जैसे यहाँ देख सकते हो मेजर एग्जीक्यूटिव वर्क, जैसे कि और कौन कौन से, जैसे ये railway executive work, road and highways, तो हम ये नहीं देखेंगे। अब यहाँ देख लेते हैं इनके डोमेस्टिक में इनके पास कितना देखने को मिल रहा है। जैसे डोमेस्टिक में इनके पास जो ऑर्डर बुक है वो चालीस हज़ार तीन सौ चौरानवे करोड़ की देखने को मिल रही है। वहीं आप फॉरेन के ऑर्डर बुक देखोगे तो आप यहाँ देख सकते हो तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ करोड़ की ऑर्डर बुक देखने को मिल रही है, जो कि टोटल हमने देखा, टोटल आपको यहाँ देखने को मिल रही है तैंतालीस हज़ार सात सौ अट्ठावन करोड़ की ऑर्डर बुक देखने को मिल रही है। और इसके बाद अभी जो 2022 वाला जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें आप देख सकते हो इनको नए ऑर्डर भी देखने को नए ऑर्डर भी मिले हैं इसको, जैसे सोलह हज़ार एक सौ इक्यासी करोड़ के इनको नए प्रोजेक्ट मिले हैं और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट मिलते रहते हैं इनको।
बहुत अच्छी कंपनी देखने को मिल रही है ये। अभी यहाँ आप देखोगे इस कंपनी ने 128 प्रोजेक्ट कंप्लीट किए, हमने देख लिया 25 कंट्रियों में इनकी प्रेजेंस है। तो आप यहाँ मैप में देख सकते हो कौन कौन से देश हैं, जैसे आप यहाँ देख सकते। बात कर लेते हैं इसके क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट के बारे में। तो आप यहाँ क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट देख सकते हो जो कि काफ़ी अच्छे देखने को मिले हैं। आप यहाँ देख देख सकते हो 2022 के जो रिजल्ट आए हैं, इनके जो सेल्स हुई है वो ते दो हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ की है, जो कि लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2022 में बाईस सौ उनचालीस करोड़ की देखने को मिल रही थी। और दिसंबर में आप यहाँ देखोगे तो सत्रह सौ बासठ करोड़ की देखने को मिल रही थी, जो काफ़ी अभी जो क्वार्टर आया काफ़ी अच्छा माना जा रहा है। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है। मार्केट इसको कैसा लेता है वो तो मार्केट के ऊपर है, मार्केट ने कैसा लिया, पॉजिटिव ही लिया है और ज़्यादा क्योंकि गिरावट देखने को मिली नहीं। आप यहाँ ओपीएम देख लीजिए, इस बार जो दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट आया ना उसमें कंपनी ने अपने ओपीएम में कट ऑफ किया है। ओपीएम में कट ऑफ मैंने आपको पहले भी बताया, कंपनी कोई ओपीएम में कट ऑफ करती है तो उस कंपनी का मार्केट शेयर इंक्रीज होता हुआ देखने को मिलता है, वो भी इसका देखने को मिला है, वो भी हम उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। आप यहाँ देख सकते हो आपको नेट प्रॉफिट में कंपनी देखने को मिल ही रही है। और बात कर लेते हैं इसके ईयर ऑन ईयर पीएनएल की। तो आप ईयर ऑन ईयर पीएनएल देखेंगे, यहाँ हम 2018 से बात कर लेते हैं। 2018 में इनकी 4000 करोड़ इनकी सेल्स थी, जो 2019 में 4700 यानी 4800 मान सकते हैं। 2020 और 21 में कोविड देख सकते हैं आप, उसके बाद दोनों में ज़्यादा कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिला। बट आप 2022 में देखिए 7380 करोड़ की और टीटीएम की बात करेंगे 9540 करोड़ की इनकी सेल्स देखने को मिल रही है। बट आप यहाँ एक चीज़ नोट करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा इस कंपनी ने ओपीएम में कट ऑफ किया, जो हमने पहले क्वार्टर में देख लिया, दिसंबर क्वार्टर में सात परसेंट का ओपीएम है, जो कि इस साल जो फाइनेंशियल ईयर है इसमें आपको सात परसेंट का ही देखने को मिल रहा है, आपको और कोई चीज़ देखने को नहीं मिल रही है। आप यहाँ नेट प्रॉफिट देखोगे तो कंपनी ऑल ओवर काफ़ी अच्छी नेट प्रॉफिट में भी है, कंपनी का नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज हो रहा है। ये सारी बातें हो गई। अब बात कर लेते हैं हम बैलेंस शीट की। तो बैलेंस शीट में आप देखोगे कंपनी के पास कर्ज कितना है, 1430 करोड़ का। इसके कंपैरिजन में आप देखोगे कंपनी के पास रिजर्व कितने, 4746 करोड़ के रिजर्व देखने को मिल रहे हैं। और ये कर्ज कौन से हम वो भी देख लेते हैं, लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है। तो आपको यहाँ देखने को मिलेगा कंपनी के पास जो लॉन्ग टर्म कर्ज है वो 1313 करोड़ 33 करोड़ का है, और वहीं शॉर्ट टर्म कर्ज देखोगे तो 96 करोड़ का इनके शॉर्ट टर्म कर्ज देखने को मिल रहा है। यहीं आप इन्वेस्टमेंट और वर्किंग कैपिटल देखोगे तो आप यहाँ देख सकते हो वर्किंग कैपिटल 6 करोड़ है और इन्वेस्टमेंट कंपनी ने कर रखे हैं 1101 करोड़ के, जो कि बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। हम बात कर लेते हैं इसके फिक्स एसेट्स में कौन कौन सी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो देखिए लैंड है कंपनी के पास 44 करोड़ की, बिल्डिंग है 55 करोड़ की, और वहीं आप अदर एसेट्स पे जाओगे तो अदर एसेट्स में आपको देखने को मिलेगा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। आप मुझे बताइए कमेंट में कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में क्या क्या इंक्लूड किया जाता है। तो आप यहाँ देख सकते हो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में पाँच हज़ार छः सौ अस्सी करोड़ का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है इनके पास। और वहीं आप इन्वेंट्री देख सकते हो दो सौ सत्तासी करोड़ की इन्वेंट्री है। और आप यहाँ ट्रेड रिसीवेबल भी देख सकते हो छः सौ अट्ठासी करोड़ के ट्रेड रिसीवेबल है। ट्रेड रिसीवेबल आपको पता है ना क्या है, कंपनी ने काम कर दिया और पैसा रिसीव नहीं हुआ, ये ट्रेड रिसीवेबल कहलाता है। और अदर असेट्स भी देख सकते हो इनके पास चार हज़ार दो सौ पैंतालीस करोड़ के अदर असेट्स भी देखने को मिल रही है।
अब बात कर लेते हैं इसके कैश फ्लो की। कैश फ्लो देखोगे 844 करोड़ का इस कंपनी के पास कैश फ्लो भी देखने को मिल रहा है। हम बात कर लेते हैं कुछ रेशियोज की, तो आपको डेटर डेज देखने को मिलेंगे तो चौंतीस डेज आपको देखने को मिल रहा है। डेटर जो कंपनी काम कर देती है तो सामने से चौंतीस दिन में कस्टमर इसका इनका पेमेंट कर देता है। आपको काफ़ी अच्छा देखने को। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो आपको यहाँ देखने को मिल रहा है शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको 73 देखने को मिल रहा है। वहीं आपको मैंने एक चीज़ बोली थी, अदर डीआईज और एफआईआईज अगर होल्डिंग दोनों बाय करें तो आप समझ लीजिए कंपनी में काफ़ी अच्छा होने वाला है। तो आपने देखी कि इस कंपनी की ऑर्डर बुक बहुत अच्छी है। कंपनी ने ओपीएम थोड़ा कट ऑफ किया, बट इसने कंपनी ने मार्केट शेयर अक्वायर किया है, इसको वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा। पब्लिक की होल्डिंग देख सकते हो आप, लगभग साढ़े बाईस परसेंट देखने को मिल रही है। अब बात कर लेते, देखिए ये मैंने ओपन कर लिया तो आपको यहाँ क्लियर देखने को मिल रहा है। देखिए इंक्रीजिंग मार्केट शेयर पाँच साल, पिछले पाँच साल में देखोगे तो इनका मार्केट शेयर कितना था 1.27 परसेंट, जो बढ़कर कितना हो गया 2.30 परसेंट। आप इंडस्ट्री की नेट इनकम की बात करोगे तो, तो इंडस्ट्री की एवरेज नेट इनकम कितनी थी, माइनस वन परसेंट थी, और इसकी कंपनी की कितनी है नेट इनकम पाँच साल की देखोगे तो अभी एट परसेंट तो नौ की है। वहीं आप रेवेन्यू ग्रोथ की भी बात कर लीजिए तो वो भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। इंडस्ट्री का एवरेज रेवेन्यू ग्रोथ है five point seven seven percent, जबकि इस कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ कितना है seventeen point seven three percent, जो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। आप यहाँ देख सकते हो कंपनी पे कोई भी रेड फ्लैग नहीं है, यानी कंपनी के अंदर कोई भी गड़बड़ नहीं है। और आप देख सकते हो एंट्री पॉइंट भी गुड है, यानी ये कंपनी टेक्निकल एनालिसिस में देखोगे तो अभी एंट्री करने लायक है, आप शेयर बाय करके चल सकते हो, ये इसका मतलब है। और प्रॉफिटेबिलिटी भी हाई है, अगर कंपनी काम अच्छा कर रही है तो इनको प्रॉफिट भी अच्छा होगा। इनकी ग्रोथ ज़रूर एवरेज है। तो ये सारी चीज़ हमने देख ली। तो अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के कुछ रेशियोज़ की। तो आप यहाँ रेशियो में देखोगे तो सी ए जी आर देख लीजिए इस कंपनी का, एक साल का एवरेज सी ए जी आर तीस परसेंट है। और यहाँ आप सेल्स ग्रोथ में आओगे तो सेल्स ग्रोथ में आपको 10 साल का थोड़ा सा जरूर निराशा देखने को मिल सकती है आठ परसेंट, बट आप एवरेज पाँच साल का देखोगे तो उन्नीस परसेंट और तीन साल का एवरेज देखोगे तो पंद्रह परसेंट का सेल्स, और वहीं टीटीएम का एवरेज सेल्स देखोगे तो थर्टी नाइन परसेंट का आपको देखने को मिल रहा है। और वहीं कंपाउंड प्रॉफिट में जाओगे तो दस साल का कंपाउंड प्रॉफिट दो परसेंट देखने को मिल रहा है, और टेन ईयर्स की बात कर रहे हैं हम, ये टेन ईयर्स का है। और पाँच साल का एवरेज ग्रोथ देखोगे तो बारह परसेंट, वही तीन साल की एवरेज ग्रोथ की बात करोगे तो दस परसेंट, और टीटीएम में देखोगे तो फोर्टी फोर परसेंट आपको देखने को मिल रहा है, वो भी प्रॉफिट ग्रोथ। हम बात कर लेते हैं कंपनी के टेक्निकल एनालिसिस की। तो आप यहाँ देखोगे तो कंपनी का रेसिस्टेंस देखने को मिल रहा था पहले जो लगभग छप्पन के करीब था, बट अब यहाँ ये इतनी जगह इसने पहले रेसिस्टेंस फेस किया, फिर यहाँ से स्टॉक ने वापस यहाँ से वापस तोड़ा इस रेसिस्टेंस को, उसके बाद इस कंपनी का ये सपोर्ट बन गया। आप यहाँ देख सकते हो इस कंपनी का उसके बाद ये सपोर्ट देखने को मिल रहा है।
एक बार तो इस सपोर्ट को भी तोड़ दिया था, पर वापस उस फेज में जाता हुआ देखने को मिल रहा है आपको। यहाँ से आप एंट्री ले सकते हो, यहाँ से आपको स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिलेगी। स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में भी है, मैंने 2019 के एंड यानी 2020 के स्टार्टिंग में लिया था और उसके बाद गिरावट देखने को मिली, फिर उसके बाद मैंने और बाइंग करी। ये मेरे पोर्टफोलियो में भी है, आप भी सोच सकते हो इस स्टॉक के बारे में, लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा है। यहाँ से एक काफ़ी तेज़ी भी देखने को मिल सकती है और इस कंपनी में कोई गड़बड़ नहीं है, कंपनी अभी काफ़ी अच्छी है, डिविडेंड भी देती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसकी प्रमोटर है। तो यहाँ तक मुझे कोई वो नहीं लग रहा है इस कंपनी में बाइंग करने के मौका भी है, आप बाइंग करके भी चल सकते हो। होल्ड की बात है, एटलीस्ट पाँच साल दीजिए इस कंपनी को, हर चीज़ को कम से कम टाइम तो दिया ही जाता है, पाँच साल आप भी दीजिए। और बात है सेल की, तो आप प्रॉफिट में तो आप निकल सकते हो, वो आपका पर्सनल डिसीजन रहेगा। और देखिए मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है बाय का, और मैंने मेरे पोर्टफोलियो में होल्ड किया है मैंने पाँच साल का। आपका क्या ओपिनियन है वो आप एक बार अपनी रिसर्च कर लें, उसके बाद ही इसमें इन्वेस्ट करें। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं एंड और क्या वैल्यू एडिशन कर सकते हैं इस वीडियो को और अच्छा बनाने के लिए, आप हमें वो भी बता सकते हैं। अगर कोई इन्फॉर्मेशन मिस है तो आप वो भी हमें बता सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.